Hello friends, welcome back to my channel Rakhi terrace garden. ये देखिए फ्रेंड्स, आज हम पान के बारे में बात करेंगे, कुछ इसकी केयर के बारे में बात करेंगे और मैं इसकी कटिंग भी लगा के बताऊंगी आपको किस तरह से कटिंग लगाई जाती है। तो वीडियो को पूरा देखें और अगर वीडियो अच्छी लगे तो उसको लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें प्लीज़। तो चलिए हम बात करते हैं पान के प्लांट के बारे में। पान का प्लांट जैसे कि सब लोग जानते हैं कि ये पूजा में भी काम आता है और खाने में भी काम आता है और इसे मेडिसिनल प्लांट भी है। इसके बहुत ज़्यादा बेनिफिट्स होते हैं अगर खाने में यूज़ किया जाता है ये, जैसे खाना खाने के बाद यूज़ किया जाता है पान खाने में तो पेट के लिए बहुत अच्छा होता है पान का प्लांट, हाजमा बहुत अच्छी तरह करता है। तो इसकी लीव्स खाई जाती हैं पान के प्लांट की। और पान का प्लांट जो है आप बहुत ईजी से अपने घर में ग्रो कर सकते हैं। जैसे कि नर्सरी से आप पान का प्लांट लेके आते हैं तो उसकी जो केयर है वो किस तरह से करनी है आज हम वो शेयर करेंगे। सबसे पहले आप पान के प्लांट में, अगर आपके पान के प्लांट में मॉस स्टिक नहीं है तो सबसे पहले आपको उसको मॉस स्टिक में ग्रो करना है। मॉस स्टिक लगाइए आप पान के प्लांट में तो पान के प्लांट की जो ग्रोथ है वो बहुत अच्छी तरह होती है। और उसके बाद आपको क्या करना है, जो पान का प्लांट है उसमें गर्मियों में इसकी ग्रोथ बहुत ज़्यादा होती है। तो गर्मियों में क्या है कि इसको तेज़ धूप में नहीं रखना है, क्योंकि तेज़ धूप में रखने से इसकी जो लीव्स हैं वो सारी की सारी बर्न हो जाती हैं और आपका प्लांट ख़राब हो जाता है। और जैसे शेडी एरिया में अगर आप अपने पान के प्लांट को रखेंगे, जैसे सुबह की आधा पौन घंटे की धूप मिल जाए वो इसके लिए काफ़ी होती है। तो आप सबसे पहले ये ध्यान रखिए कि पान के प्लांट को जिस तरह से धूप तेज़ पसंद नहीं है उस तरह से पान के प्लांट को पानी भी पसंद होता है। अगर जैसे बहुत तेज़ गर्मी पड़ रही है तो कम से कम दो बार आप पान के प्लांट को पानी से स्प्रे कीजिए, तो आपके पान के प्लांट की जो लीव्स हैं वो बड़ी-बड़ी हो जाती हैं अगर इसमें बार-बार पानी का स्प्रे करते हैं तो, और बहुत अच्छी तरह ग्रो करता है पान का प्लांट। और पान का प्लांट कटिंग से भी बहुत आसानी से ग्रो हो जाता है। आप एक प्लांट लेके आइए और काफ़ी सारे प्लांट बना सकते हैं आप। देखिए जो इसमें जो रूट्स हैं पान के प्लांट में वो बिल्कुल मनी प्लांट की तरह होती हैं। वैसे तो इसकी केयर भी कुछ-कुछ मनी प्लांट की तरह होती है और जो इसकी रूट्स वगैरह होती हैं, कटिंग लगाने का जो तरीका होता है वो सब में मनी प्लांट की तरह होता है। तो आप पान के प्लांट की केयर बिल्कुल मनी प्लांट की तरह करेंगे तो आपका पान का प्लांट भी बहुत अच्छी तरह ग्रो होगा। ये देखिए मेरे फ्रेंड्स, मेरे पान के प्लांट में प्लांट में अलग-अलग कई सारी शूट्स निकली हैं जब से मैं नर्सरी से लेके आई हूँ, बहुत सारी। ये देखिए इसमें एरियल रूट्स होती हैं, बिल्कुल मनी प्लांट की तरह होती हैं। अगर आप वहाँ से कट करके इसको लगाएंगे तो आपका पान का प्लांट एक और ग्रो हो जाएगा। देखिए फ्रेंड्स, मैंने दो कटिंग ली हैं और दोनों ही कटिंग मैंने रूट्स के जगह से ली हैं। आप देखिए, जहाँ पर रूट्स होती है वहाँ से आपको कट करके अपने पान के प्लांट को ग्रो करना होगा। आप छोटी से छोटी कटिंग भी ग्रो कर सकते हैं पान के प्लांट की। बस आपको क्या करना है, उसमें रूट्स ज़रूर होनी चाहिए। ये नहीं कि आपने एक लीफ ले ली और आपका पान का प्लांट ग्रो हो जाएगा, नहीं। आपको हमेशा ध्यान रखना है कि पान के प्लांट में रूट्स ज़रूर होनी चाहिए। मैंने जो ग्रो करने के लिए सॉइल मिक्सचर लिया है, उसमें मैंने थोड़ा सा कोकोपीट, मतलब 10 या 20 परसेंट आप कोकोपीट मिक्स करिए ताकि मॉइस्चर बना रहे सॉइल में, तो आपको ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होगी कटिंग ग्रो करने में। और बस एक होल करके आपको क्या करना है, जो रूट्स वाला पार्ट है, आप देखिए मैं किस तरह से ग्रो कर रही हूँ, जो रूट्स वाला पार्ट्स है वो आप सॉइल में दबा दीजिए। ऐसा करने से क्या होता है कि आपके पान के प्लांट में वहीं से और रूट्स निकलेंगी और काफ़ी लीव्स निकल आएँगी और आपका पान का प्लांट ग्रो हो जाएगा। और नीचे की सारी लीव्स मैंने हटा दी हैं, बस ऊपर दो दो तीन लीव्स मैंने छोड़ी हैं, नीचे की सारी लीव्स हटा दी हैं जहाँ से रूट्स थी। तो आप भी इसी तरह से अपने पान के प्लांट को ग्रो कीजिए, बहुत अच्छी तरह ग्रो होता है, बहुत आसानी से ग्रो होता है। ये देखिए फ्रेंड, जो मैंने लीव्स हटाई थी अब वो खाने में काम आ जाएंगी। और एक कटिंग मैंने लगा दी है, दूसरी कटिंग मैं आपको बताती हूँ किस तरह से लगानी है। आप देखिए, ये देखिए मैंने दूसरी कटिंग इसको बस मिट्टी में दबा दिया है और ये बहुत आसानी से आपका एक पान का प्लांट ग्रो हो जाएगा। तो मैं इसको रिपॉट करने से पहले मैंने सोचा था कि पहले मैं कुछ कटिंग्स लगा लूँ और मैं उससे एक ही प्लांट से दो तीन प्लांट बना के और उसके बाद मैं अपने मेन प्लांट को ग्रो करूँगी, यानी कि रिपॉट करूँगी अलग से। तो मैंने दो कटिंग लगाई हैं और जब ये ग्रो हो जाएंगी तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगी। ये देखिए आप, दोनों ही मैंने बहुत छोटा सा पॉट लिया है ताकि वो आसानी से ग्रो हो जाए, क्योंकि जब हम कटिंग लगाते हैं छोटी छोटी कटिंग छोटे ही पॉट में लगानी चाहिए तो वो बहुत आसानी से ग्रो हो जाती हैं। तो पान का प्लांट बहुत आसानी से ग्रो होगा, आप ज़रूर अपने घर में लगाइए, बहुत शुभ होता है पान का प्लांट अपने घर में लगाना। और इसकी केयर भी बहुत आसानी से, मतलब आप बहुत आसानी से अपने घर में पान का प्लांट ग्रो कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं होती है। तो फ्रेंड्स आप भी लगाइए अपने घर में हर्ब्स के प्लांट और अच्छी तरह ग्रो कीजिए। चलिए फ्रेंड्स फिर मिलते हैं एक नई वीडियो में। Happy gardening.